है। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं Eastren Command Hospital Kolkata की जो ग्रुप सी की वैकेंसी थी, उसके सभी ट्रेड्स के आपके admit card आ चुके हैं।
आ रहे हैं। अभी मैं आपको admit card दिखाने वाला हूँ, जो कि आपकी दो date में आपका एग्जाम रहेगा और लोकेशन भी आपकी चेंज कर दी गई है। जो 18 तारीख के भी आपके admit card आए हैं उसमें भी आपकी लोकेशन चेंज हुई है। तो किस लोकेशन में आपका एग्जाम और होने वाला है उसके बारे में भी जानकारी लेंगे। स्क्रीन पे आप admit card दे सकते हैं। पहले वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि इसी में आपकी एग्जाम रहने वाली है, लेकिन आपकी exam date और आपका जो वेन्यू है वो चेंज कर दिया गया है। बार बार में आप देख सकते हैं सेम date में ही आपकी एग्जाम होगी, जो 18 तारीख की एग्जाम रहने वाली है। 9 बजे से 11 बजे तक का आपकी एग्जाम रहेगी। आर्मी पब्लिक स्कूल बालीगंज में आपकी एग्जाम ये रहने वाली है, कोलकाता वेस्ट बंगाल में। रिपोर्टिंग टाइम आपको 7 बजे से 8 बजे तक का दिया गया है। 8 बजे आपका गेट बंद कर दिया जाएगा। इसमें आपको कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आपको ओनली एक राइटिंग मटेरियल के रूप में ब्लैक बॉल पेन आपको लेके जाना है और आपको क्लिपबोर्ड लेके जाना है। admit card जो आपके पास आया है वो आपको साथ में लेके जाना है। ओरिजिनल आईडी के रूप में आपको Aadhaar card, driving licence, voter ID, PAN card, इन चारों में से आप कुछ भी एक लेके जा सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है। बाकी की आपको एग्जाम के इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, कोई भी ब्लूटूथ, एयरफोन, वाच, स्मार्ट वॉच वगैरह आपको साथ में लेकर नहीं जानी है। अनफेयर तरीके से किसी भी प्रकार का कुछ आप करते हैं तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, कैंसिल कर दिया जाएगा। कोविड की पूरी कंप्लीट पालना करनी है, यही आपको इंस्ट्रक्शन नीचे दिए गए हैं। इसके अलावा आपको डॉक्यूमेंट वगैरह कुछ भी साथ में नहीं लेके जाना है। अभी मैं दूसरा admit card दिखा देता हूँ जो कि 18 की date का है, जिसमें आपकी एग्जाम लोकेशन चेंज कर दी गई है। ये दूसरा admit card आप देख सकते हैं जो कि वार्ड सहायिका का admit card रहने वाला है। ओबीसी के कैंडिडेट हैं। 18 तारीख को ही इनका एग्जाम रहेगा। 9 बजे से 11 बजे के बीच में आपका एग्जाम रहेगा। लेकिन वेन्यू आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, वेन्यू 312 फील्ड वर्कशॉप कंपनी बाग बालीगंज मैदान कैंप में आपका एग्जाम कोलकाता में रहेगा। आर्मी पब्लिक स्कूल में आपका एग्जाम नहीं रहेगा। इसमें आपका 312 फील्ड वर्कशॉप कंपनी में आपका एग्जाम रहने वाला है। तो जितने भी कैंडिडेट आप देख सकते हैं एग्जाम वेन्यू इसमें चेंज कर दिया गया है। रिपोर्टिंग टाइम सेम आपका रखा गया है 7 बजे से 8 बजे के बीच में। इंस्ट्रक्शन कंप्लीट वही सेम आपके दिए गए हैं, इसके अलावा कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। आपका एग्जाम वेन्यू इसमें चेंज हो चुका है। अब तीसरा जो admit card आया है जो कि date चेंज होकर आ, दूसरा आप admit card जो देख सकते हैं जिसमें आपकी date चेंज हो चुकी है। 17 तारीख की इनका सफाई वाले का ट्रेड का इनका एग्जाम है। ओबीसी के कैंडिडेट हैं, 17 तारीख का इनका एग्जाम रहेगा। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे 17 तारीख का एग्जाम रहेगा, 9 बजे से 11 बजे तक इनका एग्जाम है। वेन्यू जो आपको 18 तारीख का अभी मैंने आपको दिखाया था, एक वेन्यू 312 फील्ड वर्कशॉप कंपनी आपका जो है बालीगंज, आप कोलकाता में वेस्ट बंगाल में ही आपका एग्जाम रहेगा। तो आप वेन्यू सेम है, date आपकी चेंज हो चुकी है और टाइमिंग भी आपका 7 बजे से 8 बजे तक का टाइमिंग दिया गया है। मतलब आपके बड़ी संख्या में कैंडिडेट को बुलाया गया है, इसलिए exam date भी चेंज हो चुकी है और वेन्यू भी चेंज हो चुका है। तो इसमें आपकी सफाई वाली और वार्ड सहायिका में बहुत ही ज़्यादा कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किए थे, बहुत ही बड़ी संख्या में वहाँ पे कैंडिडेट फॉर्म फिल होने के बाद में वहाँ पहुँचने वाले हैं। तो जितने भी कैंडिडेट हैं आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन आपका टफ रहने वाला है। इसमें मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आपका जो भी एग्जाम होगा उसका पैटर्न क्या रहेगा, कैसे क्वेश्चन आपके आएंगे और क्या उसमें आपका सब्जेक्ट रहने वाले हैं, इनके बारे में भी कंप्लीट जानकारी लेंगे। सेक्शन कंप्लीट आप देख सकते हैं, कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको नहीं लेके जाना है, कंप्लीट जो भी राइटिंग मटेरियल लेके जाना है, आईडी लेके जानी है कोई भी एक ओरिजिनल, और ये आपका जो admit card आया है ये आपको साथ में लेके जाना है। इसके अलावा आपको कुछ भी लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, बाकी के साथ में कोई भी डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है। एग्जाम का रिजल्ट तुरंत नहीं आएगा, मिनिमम आपका रिजल्ट आएगा एक मंथ के बाद ही आपका रिजल्ट आएगा। कैंडिडेट पूछना स्टार्ट कर देते हैं, सर क्या नेक्स्ट डे में आपका रिजल्ट जारी कर दिएगा? ऐसा नहीं होने वाला है, आपका वन मंथ के अंदर आपका रिजल्ट जारी होगा। ओएमआर शीट बेस्ड आपकी एग्जाम होगी। जो भी कैंडिडेट हैं और जो भी राइटिंग मटेरियल इसलिए मंगाया गया है, ओएमआर शीट बेस्ड आपकी एग्जाम होगी, डेढ़ सौ नंबर का आपका इसमें जो पेपर रहेगा।